आज के दिन इंडिया में एक वर्ड बड़ा ट्रेंड कर रहा है, वो है ED। चाहे किसी भी न्यूज़पेपर को देखें या हम किसी भी न्यूज़ चैनल को देखते हैं तो एक वर्ड सबसे ज़्यादा कॉमन आ रहा है, ED की रेड, ED की छापेमारी। अब अगर पिछले कुछ दिनों की अगर हम बात करें, चाहे उसमें कांग्रेस की अध्यक्ष सोनिया गांधी हो, जिसको नेशनल हेराल्ड केस के पूछताछ के लिए ED के दफ्तर में बुलाया गया। साथ ही अगर हम बात करें पश्चिम बंगाल के टीएमसी के नेता पार्थ चटर्जी और उनकी सहयोगी अर्पिता मुखर्जी की, उन पर भी ED की छापेमारी हुई। और ऐसा सभी जानते हैं कि छापेमारी के बाद पार्थ चटर्जी हो गए पैरालाइज और अर्पिता मुखर्जी भी फूट फूट कर रोई। अब बात आती है कि ED आखिर है क्या, क्योंकि सभी के मन में एक ही सवाल आता है कि ED क्या है, जो कानूनों के तहत ED काम करती है वो कौन से कानून है, ED किसके अंडर काम करती है, और ED को इस तरह से किसी भी नेता या किसी भी व्यापारी पर छापेमारी का अधिकार किसने दिया। तो ED से रिलेटेड आपको सभी क्वेश्चंस के आंसर मिलेंगे सिर्फ और सिर्फ इसी प्लेटफॉर्म पर। ED से जुड़ी जानकारी के लिए आप वीडियो को एंड तक जरूर देखें। सबसे पहले अगर हम बात करें कि ED क्या है, ED की फुल फॉर्म होती है इन्फोर्समेंट डायरेक्टोरेट, जिसको हिंदी में प्रवर्तन निदेशालय भी कहा जाता है। अब ED की स्थापना की अगर हम बात करें तो ED की स्थापना 1 मई 1956 को की गई, लेकिन जिस समय इसकी स्थापना की गई थी उस समय इसका नाम ED नहीं था, क्या था? इन्फोर्समेंट यूनिट, ईयू। जब इन्फोर्समेंट यूनिट वर्क कर रही थी वो FERA के अकॉर्डिंग वर्क करती थी। अब FERA क्या है? FERA है फॉरेन एक्सचेंज रेगुलेटिंग एक्ट 1947। 1947 में एक कानून था FERA, जो कि मनी के जो एक्सचेंजिंग था उनके वर्क को देखता था। उसी में जो आर्थिक रूप से जो अपराधों को रोकने के लिए ईयू की स्थापना की गई। लेकिन जब इसकी स्थापना की गई तो इसकी दो ब्रांचेज खोली गई, एक मुंबई एंड सेकंड कोलकाता में। उन्नीस सौ सत्तावन में ईयू से इसका नाम बदलकर क्या कर दिया गया? ED। जब इसका नाम ED किया गया तो एक और ब्रांच खोली गई चेन्नई में। तो इस तरह आता है कि ED क्या है? ED आर्थिक कानूनों को लागू करती है और आर्थिक अपराधों को भी रोकती है। ये सभी काम ED करती है। आगे आता है ED के हेडक्वार्टर्स की अगर हम बात करें तो वो न्यू दिल्ली में है। और ED के जो 5 रीजनल ऑफिसेज हैं जो कहाँ कहाँ पर है? दिल्ली, मुंबई, चेन्नई, कोलकाता एंड चंडीगढ़ में है। जो भी आर्थिक अपराध होते हैं, मनी लॉन्ड्रिंग होती है, काला धन दबाया जाता है, टैक्स चोरी की जाती है, टैक्स से बचने के लिए जो संपत्ति जोड़ी जाती है, उन सभी को रोकने के लिए जिस संस्था की स्थापना की गई उसको नाम दिया गया ED.
ED के अगर हम ऑफिसेज की बात करें तो अभी हमने बात की थी कि इसके हेडक्वार्टर्स हैं न्यू दिल्ली में और संजय मिश्रा को इसके चीफ कमिश्नर के जो इनकम टैक्स कमिश्नर थे उनको ही अपॉइंट किया गया है। साथ ही इसके वर्कलोड को कम करने के लिए पूरे देश की जो आर्थिक गतिविधियों को देखने के लिए इसको जोनल में डिवाइड किया गया। जोनल इसमें बनाए गए और जिसको क्या है जॉइंट जो डायरेक्टर्स हैं वो उनके संचालित करते हैं, यानी कि उनको देख रेख करते हैं। इसके बाद जोनल को डिवाइड करके क्या बना दिया गया, सब जोनल डिपार्टमेंट। इसके बाद अगर हम इसके ऑफिसर्स की बात करें कि ऑफिसर्स कितने हैं, तो जैसा कि हमने अभी देखा कि भाई इसके जो क्राइटेरिया है पूरे देश के आर्थिक गतिविधियों को देखती है, तो जाहिर सी बात है कि ऑफिसर्स भी ज़्यादा ही होंगे। तो ऑफिसर्स अगर हम इसके देखें ना तो उनकी संख्या अराउंड 2000 है। अब उनमें से 2000 का 70% जो है ना वो कहाँ से आता है, वो अदर ऑर्गेनाइजेशंस के थ्रू आता है। वैसे तो ED का जो खुद का भी कैडर है कि वो खुद भी अपॉइंट करती है जो ऑफिसर्स हैं उनको, लेकिन जो टोटल स्ट्रेंथ का 30% ही वो खुद अपॉइंट करती है ED अपने कैडर से, और जो 70% है ना वो कहाँ से आते हैं, अदर ऑर्गेनाइजेशन से। अब अदर ऑर्गेनाइजेशन से कौन-कौन से आते हैं, जिनमें एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज, पुलिस सर्विसेज और रिवेन्यू डिपार्टमेंट या रिवेन्यू सर्विसेज से आते हैं। वहाँ से 70% ऑफिसेज जो ऑफिसर्स हैं वो सिलेक्ट किए जाते हैं। हम बात करते हैं कि ED जैसे अभी भी पिछले कुछ दिनों के अगर आपको ध्यान होगा तो कानपुर में एक रेड पड़ी थी पीयूष जैन के ऊपर, जो कि व्यापारी थे, इत्र के व्यापारी, परफ्यूम के जो थे, और उनके अगर बात करें ना तो काफ़ी बड़ी रेड थी जो 36 घंटे तक लगातार चली, और उनके घर में जो 150 करोड़ नकदी काउंट करने के लिए बैंक से भी 6 मशीनें बुलाई गई और बड़े-बड़े कंटेनर में भरकर उनको एसबीआई बैंक ले जाया गया। अब बात यहाँ पे आई कि ED को इस तरह जो छापेमारी करती है, भाई कौन सा कानून है ऐसा कि जिसके अकॉर्डिंग ED ऐसे ऐसे काम करती है, तो उसके बारे में अगर हम बात करें तो ED दो कानूनों के तहत काम करती है। फर्स्ट उनमें आता है FEMA और सेकंड है PMLA. FEMA जो है ना वो FERA 1947 जो था उसी को कन्वर्ट कर दिया गया और बना दिया गया FEMA, foreign exchanging management act 1999। अब इसमें बात आती है कि जो इसको प्रभावी रूप से लागू किया गया वो कब किया गया था, वो था 1 जून 2000 से।
जो पीएम जो सॉरी FEMA है, ये क्या है, एक नागरिक कानून हम कह सकते हैं कि कोई भी अगर अवैध संपत्ति बनाता है, टैक्स की चोरी करता है, काला धन जमा करता है, तो एक अर्धन्यायिक शक्ति के रूप में ये FEMA काम करता है और किसी भी व्यक्ति पर जो अवैध आर्थिक गतिविधियों में शामिल होता है उस पर ये पाबंदी लगा सकता है और उससे तीन गुना ज़्यादा, जितना उसने जमा किया उससे तीन गुना ज़्यादा भी वसूल कर सकता है, ये FEMA करता है। सेकंड इसमें आता है PMLA, prevention money laundering act 2002, जो प्रभावी रूप से लागू कब किया गया, वो हुआ 1 जुलाई 2005 से। अब बात आती है कि PMLA क्या करता है कि जितने भी मनी लॉन्ड्रिंग है उनको प्रिवेंशन का काम करता है, देखरेख में जो काम होते हैं। अगर बात करें तो PMLA ही वो कानून है जिसके तहत ED काम कर रही है। अब अगर हम बात करें कि किसी ED के जो ऑफिसर्स हैं उनको जो कमांड दी जाती है, यानी कि वो किसी भी व्यापारी पर या किसी भी नेता पर, जैसा कि आजकल माहौल भी बना हुआ है कि उन पर रेड करने का जो अधिकार दिया गया है ना, वो PMLA उसको देता है। अगर सिंपली हम देखें ना तो ये एक अंतिम रूप का जो कानून है, अंतिम रूप से लागू किया जाता है कि ये किसी पर भी जाकर हल्ला बोल सकता है, वो है ED के लिए। जो मतलब ED को आजकल जो पावर मिली हुई है ना, जैसे कह रहे हैं कि ED क्या है, मोदी का तोता बन गई है, सेंट्रल गवर्नमेंट के अकॉर्डिंग काम कर रही है, विपक्षी नेताओं पर ही क्यों चलती है ED. अब अगर भाई बात देखें तो क्या है, अब किसी ने अगर घोटाला किया है तो वो तो ED उसी पर ही तो छापेमारी कर रही है ना, जिसने मत मनी लॉन्ड्रिंग की है या काला धन जमा किया है या किसी भी टैक्स की चोरी की है। अब जिसने किया ही नहीं उसको डर कैसा। अब विपक्षी पार्टियां बार बार कह रही हैं कि मोदी बार बार ऐसा कर रहा है, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है। ये जो सेंट्रल गवर्नमेंट है उसने भी क्लियर कर दिया है कि जो ED है वो स्वतंत्र रूप से काम करती है, ना कि मोदी के लेके अगर हम बात करें कि प्राइम मिनिस्टर ने उसको ऐसा कर दिया, भाई मोदी के तहत काम कर रही है ED, ऐसा बिल्कुल नहीं है। अब आता है कि ED किसके तहत काम करती है, कौन है जो ED से काम करवाता है। अगर बात करें तो इसके parental agency, यानी कि ये निकला कहाँ से, तो वो है हमारी finance ministry, वित्त मंत्रालय के रेवेन्यू डिपार्टमेंट के अंडर आता है ED. तो वित्त मंत्री जो भी होता है ना देश का, वो ED के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। अगर हम बात करें इसके कोर्ट की, अब भाई केस बनेंगे तो कोर्ट में भी जाएंगे, अब कोर्ट के लिए जो भी ED की जो कोर्ट होती है ना, उनको special court कहा जाता है या उनको PMLA कोर्ट भी कहा जाता है। जैसे हमने बात की थी PMLA कानून के तहत ये काम करती है, सबसे ज़्यादा जो PMLA कानून इस पर चलता है, इसीलिए इसकी कोर्ट को भी PMLA कोर्ट कहा जाता है। अब PMLA कोर्ट को मतलब special court क्यों बनाया गया अभी इसको? अब ये बात आती है कि जो भी था सेंट्रल गवर्नमेंट जो थी उसने क्या किया, जो PMLA एक्ट के सेक्शन फोर्थ के तहत वो उस एरिया के जहां पर भी कोई भी अपराधी अब पकड़ा गया है आर्थिक गतिविधियों में, तो वहां के जो हाई कोर्ट के जज से परामर्श लेगी, तो उनके परामर्श लेने के कारण ही इसको special court कहा जाता है। तो ये बात की हमने इसकी special court. अब हम बात कर रहे हैं कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स के बारे में कि जो कि हमें मतलब डिफ्रेंशिएशन की भी अगर हम बात कर लेना कि भी डिफ्रेंशिएशन क्या था कि मनमोहन सिंह की सरकार जब थी और प्रधानमंत्री मोदी जी की जब सरकार है तो दोनों में डिफरेंसेस क्या हैं। अब जो विपक्षी पार्टियां हैं वो चिल्ला तो रही हैं कि मोदी ने ये कर दिया वो कर दिया, लेकिन एक बात यहाँ पे भाई क्लियर है, क्योंकि जब हम डिफ्रेंशिएशन को देखते हैं ना तो एक ही बात याद आती है, जैसा कि मोदी जी ने कहा था कि ना खाऊंगा ना खाने दूंगा। अब बात यहाँ पर ये आती है कि अगर हम बात करें 2004 से 2014, यानी कि 10 साल में जो मनमोहन सिंह की सरकार थी उसमें ED के कितने छापेमारी की गई, और जो 2014 से 2022 आया मोदी की सरकार में उसमें कितनी छापेमारी की गई, वो डिफ्रेंशिएशन हमें बताता है कि कौन किस पर चिल्ला रहा है और कौन सी पार्टी अच्छा काम कर रही है। तो चलिए अब हम उस डिफ्रेंशिएशन को भी देख लेते हैं कि कांग्रेस की सरकार ने 2004 से 14, जब कांग्रेस की सरकार थी, मनमोहन सिंह की सरकार थी, उस टाइम पर ED की छापेमारी थी 112, यानी कि कुल छापेमारी कितनी की गई थी 10 साल में 112 छापेमारी की गई। और अगर हम बात करें बीजेपी सरकार की, मोदी सरकार की, तो 2014 से 2022 यानी आज तक जो संख्या हो गई छापेमारी की गई वो कितनी हो गई 3010, जो कि 27 गुना ज़्यादा बढ़ गई और परसेंटेज में देखें हम तो 90% ज़्यादा केसेस बढ़ गए। 2004 से 2014 के बीच में जो कुल संपत्ति जब्त की गई, यानी कि जो कुर्क की गई संपत्ति, वो थी 5346.16 करोड़। और इस टाइम पीरियड में कोर्ट ने किसी को भी दोषी नहीं ठहराया, यानी कि 4 से 14 के बीच में संपत्ति तो कुर्क की गई थी लेकिन किसी को भी दोषी नहीं ठहराया गया। 2014 से 2022 के बीच में जो संपत्ति कुर्क की गई वो कितनी थी, निन्यानवे हजार तीन सौ छप्पन करोड़ की।
और इस टाइम पीरियड में नौ सौ बानवे चार्जशीट दाखिल की गई, जिनमें 23 लोगों को दोषी ठहराया गया कोर्ट के द्वारा। और एक हम इसमें बात कर लेते हैं PMLA prevention money laundering act जो 2002 से चल रहा है इंडिया में, वो किसके तहत काम करता है, यानी कि इंटरनेशनल लेवल की अगर हम बात करें तो वो करता है international anti money laundering arrangement के तालमेल से बनाया गया, जिसमें अब तक यानी कि PMLA एक्ट के तहत 28 कानूनों के तहत 156 अपराध दर्ज किए गए, यानी कि अनुसूचित किए गए हैं PMLA में। वहीं इसमें सेम आता है 2018 में एक और अधिनियम आया, भगोड़े आर्थिक अधिनियम, सॉरी भगोड़े आर्थिक अपराधी अधिनियम 2018, fugitive economic offender act FEO के नाम से जो जाना जाता है, जिसमें सबसे अगर ज़्यादा बात अगर हम करें तो ये पहले क्या था कि भाई अपराध किया, भगोड़े क्या करते, भाग जाते देश से पैसा लेके। तो, 2018 से ये भी एक्टिव है। ED भी अगर हम देख रहे हैं ना कि modi ki सरकार में ज़्यादा एक्टिव हो रही है, क्योंकि वो केसेस बता रहे हैं, डाटा बता रहा है, विपक्ष के चिल्लाने से कुछ नहीं होता इसमें, क्योंकि जो एक्ट है PMLA एक्ट के तहत भी ज़्यादा से ज़्यादा वर्क किया जा रहा है। वही इसमें भी जो भगोड़े थे यानी कि उनके ऊपर भी अब जो उनकी संपत्ति कुर्क की जा रही है, जैसे जो डायमंड के जो कारोबारी थे नीरव मोदी की लगभग जो 2018 के fugitive economic offender act FEO के तहत 329.66 करोड़ की जो संपत्ति थी उनकी वो जब्त कर ली गई है। तो ये हमने कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स जो ED से रिलेटेड थे वो डिस्कस किए हैं। ओके गाइस, तो हमने ED का पोर्शन जो कंप्लीट कर लिया है और आज आप सभी के लिए एक क्वेश्चन है कि जो हमने बात की थी कि 2018 में FEO एक्ट आया था, फ्यूगिटिव इकोनॉमिक ऑफेंडर एक्ट, जिसके तहत जो भगोड़े देश में घोटाला करके देश की संपत्ति को लेकर जो भाग जाते थे उन पर भी कार्रवाई की जाने लगी है, उनकी भी संपत्ति को जब्त किया जाने लगा है, इस एक्ट के तहत ये किया जाने लगा। तो आज का क्वेश्चन आप सभी से क्या है कि आपकी नज़र में सबसे बड़ा भगोड़ा कौन सा है जो देश में सबसे बड़ा घोटाला करके और भाग गया, तो उसका नाम आप कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं। और मिलते हैं इसी के साथ एक नई वीडियो में जिसमें हम डिस्कस करेंगे एक नए टॉपिक पर। आपको वीडियो कैसी लगी ये भी ज़रूर बताएं कमेंट करके। अगर अच्छी लगी तो लाइक करें and subscribe my channel. Thank you so much and have a nice day.